नमस्कार किसान भाइयों, Super Crop के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। लगभग सभी किसानों ने अपने धान के खेतों के अंदर धान की जो रुपाई है वो पूरी कर ली होगी किसान भाइयों। अब किसानों को अपने खेतों के अंदर पीलापन दिखाई दे रहा है कहीं कहीं धान के जो उन्होंने रुपाई की है उसके। तो किसान भाइयों, पीलापन आना एक आम समस्या है धान के खेतों के अंदर। उसके आने के पीछे की जो वजह है वो पहली वजह है कि आपके जड़ों के अंदर कुछ समस्या हो सकती है, और दूसरी जो वजह है इसके पीछे कि आपके खेतों के अंदर या तो आयरन की कमी या फिर आपके खेतों के अंदर जिंक की कमी है। तो सबसे पहले अगर जड़ की जो समस्या है उसको देखने के लिए आपको क्या करना है कि आपको अपने खेतों के अंदर जो पौधे आपको पीले पड़े हुए दिखाई दे रहे हैं उन पौधों को उखाड़ के देखना है। अगर उसकी जड़ स्वस्थ है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है किसान। अगर जड़ उसमें कोई समस्या होगी तो आपको दिखाई दे जाएगी जड़ का या तो रंग जो क्या है कि थोड़ा काला पड़ा हुआ दिखाई देगा, उसके अंदर गांठें भी आपको दिखाई दे सकती है, या उस जड़ को आप स्वस्थ पौधे की जड़ के साथ आप मिला के देखोगे तो आपको एक अंतर नजर आएगा दोनों जड़ों में। जो स्वस्थ पौधे की जड़ होगी, जो खराब जो पौधा पीला और उस जड़ में आपको अंतर नजर आएगा तो आप समझो जड़ से संबंधित समस्या है। अगर जड़ आपकी स्वस्थ है फिर भी अगर आपको पीलापन दिखाई दे रहा है तो उसके पीछे की वजह या तो आपके खेतों के अंदर, जैसे मैंने पहले बताया कि जिंक की कमी या फिर आपके खेतों के अंदर आयरन की कमी है। अगर जिंक की कमी है तो उसको पता लगाने का जो सबसे अच्छा तरीका क्या करना है कि जो पौधे आपके पहले पड़े हुए आपको दिखाई दे रहे हैं उनके क्या है कि सबसे जो नीचे की जो पत्ती है धान के पौधे की, वो अगर आपको गहरे भूरे रंग की दिखाई दे रही है तो आपको समझाना है कि ये जिंक की कमी है किसान भाइयों। जिंक की कमी में क्या होता है कि धान के पौधे की जो सबसे नीचे की जो पत्ती होती है उसके आपको गहरा भूरा रंग दिखाई देता है। धीरे धीरे क्या है कि वो आपका पौधा है वो सूख जाता है, उसकी दूसरे स्वस्थ पौधों के मुकाबले में उसकी ग्रोथ भी कम होती है। तो उस अवस्था में आपको उसको नियंत्रण करने के लिए क्या करना है कि आपको मार्केट के अंदर से या तो 21% आपको जिंक मिलेगा या फिर आपको 33% जिंक मिलता है। अगर आप 21% जिंक लेके आ रहे हो तो उसकी मात्रा 10 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको रखनी है। अगर आप 33% जिंक लेके आ रहे हो तो उसकी मात्रा 6.5 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखनी है। जितनी आपके एरिया में हो रखा है उस हिसाब से आपको इस मात्रा को लेकर आना नहीं भी अगर हो तो आपको क्या रखा है कि थोड़ी सी जगह में आप एक किले की डोज लेके आ रहे हो तो ऐसा नहीं करना है किसान भाइयों। आपको क्या करना है, जितनी आपके एरिया में है, जो मैंने अभी डोज बताई है जैसे जिंक 21% थी उसकी मात्रा 10 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से है, और जो 33% जो जिंक थी उसकी मात्रा 6.5 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से, जितनी आपके जगह में है उस हिसाब से उस मात्रा को आप बदल के ले आएँ और उसको जो क्या है मिट्टी के अंदर मिला के जहाँ जहाँ आपको पीलापन दिखाई दे रहा है वहाँ आपको उसको छिड़काव करवाना है किसान भाई, उसका छिट्टा देना है मिट्टी के अंदर मिला के, तो जो जिंक की जो समस्या है वो आपकी सही हो जाएगी। खेतों के अंदर जो पौधा भी आपको जो उसके अंदर जो गहरा भूरापन रंग दिखाई दे रहा है पौधों के पत्तों के ऊपर, वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आयरन की कमी का पता लगाने का जो सही तरीका है वो आपको क्या करना है कि जिन पौधों के अंदर आपको पीलापन दिखाई दे रहा है उस पौधे को आप ध्यान से देखोगे तो उसके अंदर जो सबसे यंगेस्ट लीफ है, यानी मतलब एक जो सबसे नई पत्ती निकली उसको छोड़ देना है, और जो उसके बाद में जो सबसे पुरानी पत्ती है जो सबसे नीचे उसको भी आप बीच की जो पत्तियां हैं जो सबसे यंगेस्ट है, जो सबसे जवान जो पत्तियां हैं, उनके अगर आपको जो क्या है कि या तो हल्का पीलापन दिखाई दे रहा है या फिर उसके अंदर आपको क्लोरोसिस, जैसे कि देसी भाषा में आपको समझाऊं, जो कड्डी के जैसा अगर रंग आपको उसके ऊपर दिखाई दे तो आपको क्या समझाना है कि ये आयरन की कमी की वजह से। अगर आयरन की कमी आपके खेतों के अंदर है तो उसका आपको सही करने के लिए आपको फेरस सल्फेट का छिड़काव करना है। फेरस सल्फेट किसान भाइयों आपको मार्केट में अलग अलग परसेंटेज वाला मिलता है, तो जिस हिसाब से जो परसेंटेज आएगा उसी हिसाब से उसकी डोज होगी। तो जब भी आप दुकानदार से फेरस सल्फेट लेके आओ तो वो आपको डोज बताएगा, उस डोज के हिसाब से पानी किसान भाई आपको 100 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से रखना है। और जहाँ जहाँ आपको जो पीलापन दिखाई दे रहा है उस जो फेरस सल्फेट है उसका किसान भाई आपको छिड़काव करना है। अगर जिंक और आयरन की आपने पहचान कर लिया, उसका जो ट्रीटमेंट करोगे तो आपके निश्चित रूप से आपके खेतों के अंदर जो पीलापन है वो दूर हो जाएगा। इसके लिए आपको अलग से कोई फंगिसाइड या कोई दूसरा खर्चा करने की जरूरत नहीं है किसान भाइयों। ये सिर्फ आपका दो सौ दो सौ से लेकर ढाई सौ रुपये का जो खर्चा इस पर आने वाला है, आपके खेतों के अंदर जो पीलापन है वो बिल्कुल गायब हो जाएगा किसान भाई। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और साथ इस वीडियो को व्हाट्सएप के जरिए दूसरे किसानों के साथ भी शेयर करो ताकि उन तक भी ये सूचना पहुँच पाए।